हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं मिजोरम यूनिवर्सिटीज़ के एडमिशन्स के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप इस यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं तो CUET का आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कैसे चेक करना है, CUET का फॉर्म आपको कैसे फिल करना है, सेपरेट फॉर्म कब आपको फिल करना पड़ेगा, ये हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको CUET की साइट पर विजिट करना है, C U E T dot Samarth dot A C dot in. C U E T की साइट पर आप जैसे ही विजिट करेंगे इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको होम का ऑप्शन दिख रहा होगा और यहाँ पर आपको ये आइकन, आपको इस वाले आइकन्स पे जो है क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपको यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट देखने को मिल जाएगी। फिर आपको यूनिवर्सिटीज़ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यूनिवर्सिटीज़ वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको यूनिवर्सिटीज़ की सारी लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है मिज़ोरम यूनिवर्सिटीज़ चेक करना है, तो यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगा मिज़ोरम यूनिवर्सिटीज़। फिर आपको इस ऑप्शंस पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस ऑप्शंस पे क्लिक कर लेंगे आप एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें, यूनिवर्सिटीज़ वेबसाइट भी आप विजिट कर सकते हैं और यहाँ पे आपको कोर्स वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दे रखा है। जैसे आपको बी ए इन इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना है तो सेक्शन वन ए से आपको इंग्लिश चूज़ करना है और सेक्शन टू से आपको इकोनॉमिक्स चूज़ करना है। क्लास ट्वेल्थ में आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और अगर आप रिजर्वेशन कैटेगरी से हैं तो आपके फोर्टी फाइव परसेंट। इस तरीके से हर कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको फुलफिल करना है। अगर आप गलत सब्जेक्ट चूज़ करेंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे एडमिशन्स के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। अब आपको क्या-क्या करना है, दो ज़रूरी चीज़ें जो कि आपको पता होनी चाहिए। पहली चीज़, आपको CUET का फॉर्म फिल करना है। फॉर्म किस तरीके से फिल करना है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए। CUET के फॉर्म में आपको मिजोरम यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है, सबसे पहली चीज़। दूसरा, वही सब्जेक्ट चूज़ करने फॉर्म में जो रिक्वायरमेंट है, यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करना है, कोर्स सेलेक्ट करना है और वही सब्जेक्ट चूज़ करने जो आपके कोर्स की रिक्वायरमेंट है। चैनल Question Paper की वीडियो आपको चैनल्स पे मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हैं। दूसरा, उसके बाद आपको फिर CUET का एंट्रेंस देना है, फिर CUET का रिजल्ट आएगा, फिर आपको सेपरेट इस यूनिवर्सिटीज़ का भी फॉर्म फिल करना है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर आप जो है सेपरेट फॉर्म नहीं फिल करेंगे तो भी आप एलिजिबल नहीं होंगे और फॉर्म जब आएगा सेपरेट वाला वो भी आपको वीडियो बना के अपडेट किया जाएगा, ठीक है। Thank you.